So hello everyone, welcome back to channel. तो यार ये वाली जो वीडियो है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इसके अंदर हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं सी यू टी एस्पिरेंट्स के सबसे बड़े डाउट्स की कि यहाँ पे जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के फॉर्म है वो यहाँ पे कब तक ओपन रहने वाले हैं, इसके बाद तुम लोगों को प्रेफरेंस शीट कब से स्टार्ट करना है फिल करना, इसके बाद तुम लोगों को यहाँ पे क्या करना है प्रेफरेंस शीट फिल करने के बाद। एक हमने ये भी सुना है कि भाई दिल्ली यूनिवर्सिटी यहाँ पे एक रैंक लिस्ट जारी करती है जिसके अंदर तुम लोग को ये पता चलेगा तुम्हारे यहाँ पे कोर्स वाइज कितनी रैंक आ रही है। सो हाँ भाई ये भी सच है, तुम लोगों को यहाँ पे एक रैंक लिस्ट भी देखने के लिए मिलेगी। अब वो कब आएगी ये भी मैं तुम लोग को इसी वीडियो में बताऊँगा, तो इस वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखना। इसके अंदर मैं तुम लोगों को ये भी बताऊंगा कि तुम लोगों की क्लासेस कब से स्टार्ट हो सकती है या फिर तुम लोगों को यहाँ पे कॉलेज कब तक अलोकेट होगा एंड कितने राउंड आने वाले हैं। इसके बाद तुम लोगों को यहाँ पे फीस पेमेंट कब करनी होती है, तो ये सब तुम लोगों को यहाँ पे इसी वीडियो के अंदर देखने वाला है। इसलिए मैं कहूँगा कि यार इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर से देखना है। एंड अगर तुम लोग यार आ ही चुके हो तो यार वीडियो को जरूर से लाइक कर दो। सबसे पहले तो देखो मैं तुम लोगों को यहाँ पे अपनी स्क्रीन पे लेके चलता हूँ एंड मैं तुम लोगों को बिल्कुल एक बार अच्छे से स्टेप्स एक्सप्लेन कर देता हूँ कि यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर होने क्या क्या वाले हैं। ओके, सो मैं यहाँ पे अपनी स्क्रीन पे आ चुका हूँ एंड जैसे कि तुम लोगों को यहाँ पे मेरी स्क्रीन दिख भी रही होगी, जहाँ पे तुम लोगों को दिखा हुआ मिल रहा होगा Delhi University admission timeline. अब भाई ये जो टाइमलाइन है ये मैंने यहाँ पे बनाई है प्रीवियस ईयर के बेसिस पे, मैं तुम लोगों को यहाँ पे कुछ भी हवा में नहीं बता रहा, तो यार तुम लोग यहाँ पे इस पर बिल्कुल ही ट्रस्ट कर सकते हो। ये यहाँ पे कंपेरिजन की तरह तुम लोगों को देखने के लिए मिलेगा कि 2023 के अंदर कैसे सिनेरियो चला था एंड 2024 के अंदर यहाँ पे क्या होने के चांसेस बिल्कुल ही बनते हैं। सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे सीएसएस की टाइमलाइन की बात कर लेते हैं कि भाई सीएसएस के अंदर यहाँ पे टाइमलाइन क्या होने वाला है। तुम लोगों का फेज वन का रजिस्ट्रेशन होगा, देन तुम लोगों का फेज टू में प्रेफरेंस फिल होंगे। अब फेज वन के अंदर तुम लोगों को क्या देखने के लिए मिला, तो देखो फेज वन के अंदर तुम लोगों ने यहाँ पे अपने बेसिक स्टेप लिए होंगे, जिसके अंदर तुम लोगों ने यहाँ पे अपनी बेसिक डिटेल्स भरी होगी, कुछ लोगों ने यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए होंगे। तो डॉक्यूमेंट्स अपलोड में ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है कि तुम लोगों को यहाँ पे नहीं पता कि जो तुम लोग यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर रहे हो क्या वो यहाँ पे सही है या फिर वो गलत है, क्योंकि यार आगे जाके देखो जो कॉलेजेस है ना वो यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स कई बार रिजेक्ट भी कर देते हैं। तो तुम लोगों को यहाँ पे अपना एडमिशन तो गंवाना नहीं है, इसलिए मैं तुम लोगों को रिकमेंड करूँगा एक बार अपने जो डॉक्यूमेंट्स है वो ज़रूर से चेक करवा लेना। अब तुम लोग सोचोगे कि यार डॉक्यूमेंट्स हम लोग अपने कहाँ से चेक करवा सकते हैं ताकि हमारे जो डॉक्यूमेंट्स है वो आगे जाके रिजेक्ट ना हो, तो तुम लोग यहाँ पे इसके लिए हेल्प ले सकते हो डी यू बडी ऐप की। नाउ डी यू बडी ऐप तुम लोगों को देखने के लिए मिल जाता है, एक वन स्टॉप सोल्यूशन है तुम्हारी कॉलेज जर्नी का। सो यहाँ पे तुम लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी देखने के लिए मिल जाता है। आप कैसे कराना है तो देखो जैसे ही तुम लोग यहाँ पे डी यू बडी ऐप को ओपन करोगे यहाँ पे तुम लोगों को गेट डॉक्यूमेंट्स वेरीफाइड का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। इस विंडो पे जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे तुम्हें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन देखने के लिए मिल जाएगा अलग अलग कैटेगरी में। लाइक अगर मेरे को यहाँ पे ईडब्ल्यूएस में करवाना है तो मैं ईडब्ल्यूएस वाला लूंगा, अगर मेरे को यहाँ पे ओबीसी का करवाना है तो ओबीसी के लिए भी है, एससी एसटी सारी कैटेगरीज के लिए तुम लोगों को यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। इसी के साथ साथ अगर तुम लोगों को यहाँ पे स्पोर्ट्स कोटा या फिर ईसीए के लिए भी काउंसलिंग चाहिए तो वो भी तुम लोगों को यहाँ पे इसके अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। एंड ये तुम लोगों को यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस में देखने के लिए मिल रही है, जो कि यहाँ पे सिर्फ 198 है। तो जैसे ही तुम लोग यहाँ पे इन पे क्लिक करोगे यहाँ पे तुम लोग का एक पेमेंट पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पे तुम लोगों को यहाँ पे पेमेंट करनी है। देन उसके बाद तुम लोग यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो सेशन को।
अब इसमें तुम लोग यार अपनी ही डेट डाल सकते हो जिस दिन के अंदर तुम लोग अवेलेबल हो, उस डेट को डाल दो एंड उसके बाद एक टाइम स्लॉट फिक्स कर लो एंड उसी टाइम पीरियड में एक्सपर्ट के साथ कनेक्ट हो जाओगे जो कि तुम लोगों को यहाँ पे बिल्कुल ही अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे कि तुम्हारे जो डॉक्यूमेंट्स है वो यहाँ पे सही है या फिर तुम लोगों को उसमें क्या क्या इंप्रूवमेंट कराने की जरूरत है। इसी के साथ साथ यार ड्यू बडी ऐप जो है वो यहाँ पे एक वन स्टॉप सोल्यूशन है, क्योंकि देखो इसके अंदर तुम लोग को यहाँ पे प्रेफरेंस शीट्स भी देखने के लिए मिल जाती है एंड इसके अंदर यहाँ पे पर्सनल काउंसलिंग भी आने वाली है, जहाँ पे तुम लोग को बिल्कुल ही अच्छे से काउंसलिंग मिलेगी, तुम लोग वन ऑन वन काउंसलिंग भी ले सकते हो। तो इसकी लिंक तुम लोग को यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगी, तो वहाँ से जाके तुम लोग डाउनलोड कर सकते हो। तो अब तुम लोग यहाँ पे अपना फेस वन तो फिलअप कर ही लोगे, क्योंकि तुम लोगों को पता है कि डॉक्यूमेंट्स अपने कहाँ से वेरीफाई कराने हैं। देन उसके बाद तुम लोग यहाँ पे फेज टू स्टार्ट होता है, जिसके अंदर तुम लोग की प्रेफरेंस फिलिंग स्टार्ट होगी। मतलब कि तुम लोगों को यहाँ पे प्रेफरेंस लिस्ट बनानी होगी अपने अकॉर्डिंग कि तुम लोगों को यहाँ पे कौन सा कॉलेज चाहिए, ये तुम लोगों को खुद से फिल करना होता है। तो यार ये जरूर से देख लेना। इसके बाद यहाँ पे फेस वन और फेज टू यहाँ पे क्लोज हो जाएंगे। लाइक फेस वन जो होता है यहाँ पे वो फेज टू से पहले ही क्लोज हो जाते हैं एंड फेज टू जो है यहाँ पे थोड़ा सा बाद में क्लोज देखने के लिए मिलेगा। अब कब होगा ये भी मैं तुम लोगों को बताऊंगा, तो यार वीडियो को जरूर से एंड तक देखना। इसके बाद यहाँ पे तुम लोग की प्रेफरेंस शीट जो है वो लॉक हो जाती है। इसका ये मतलब है कि तुम लोग अब उसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते, तुम लोग अपनी प्रेफरेंस को ऊपर नीचे बिल्कुल भी नहीं कर पाओगे। देन यहाँ पे तुम लोगों को एक स्टिमुलेटेड रैंक लिस्ट देखने के लिए मिलेगी जो कि तुम लोगों की आउट होती है। नाउ ये तुम लोगों को यहाँ पे कोर्स वाइज देखने के लिए मिल जाती है। लाइक अगर मैं तुम लोगों को बताऊँ तो ये यहाँ पे कोर्स वाइज तुम लोगों को देखने के लिए मिल जाएगी। इसी के साथ साथ इसके अंदर यहाँ पे काफ़ी सारे कोर्सेज तुम लोग फिल कर सकते हो। लाइक अगर जो तुम लोगों ने यहाँ पे कोर्सेज फिल किए होंगे प्रेफरेंस लिस्ट के अंदर, उसी के बेस पे तुम लोगों को देखने के लिए मिलेगी। मान लो मैंने यहाँ पे अपनी प्रेफरेंस लिस्ट के अंदर चार कोर्सेज फिल किए, जिसके अंदर मैंने B Com honours, computer science honours, B Com programme और इकोनॉमिक्स ऑनर्स डाल रखे हैं। तो ये जो स्टिमुलेटेड रैंक लिस्ट होगी ना, इसके अंदर मेरे को यहाँ पे वही कोर्सेज देखने के लिए मिलेंगे जो कि मैंने फिल आउट किए है एंड उसके अंदर यहाँ पर मेरे को रैंक देखने के लिए मिलेगी। ना ये जो रैंक है ये तुम लोग को यहाँ पे एक कॉमन रैंक भी देखने के लिए मिलेगी सभी बच्चों का जिन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया है उस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर। इसी के साथ तुम लोगों को एक कैटेगरी रैंक भी देखने के लिए मिलेगी। अब कैटेगरी रैंक में क्या होता है, तुम लोगों की जो भी कैटेगरी होगी एंड तुम लोगों का जो भी कोर्स होगा उसके अंदर तुम लोगों की कितनी रैंक आ रही है वो भी तुम लोगों को देखने के लिए मिलेगा। नाउ रैंक लिस्ट आउट होने के बाद तुम लोगों को यहाँ पे प्रेफरेंस शीट एडिट का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। यार समझ लो, मान लो मेरे को ये पता चल गया कि भाई बीकॉम ऑनर्स के अंदर तो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन है, मेरी रैंक बहुत ज़्यादा ऊपर जा रही है, तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे बीकॉम प्रोग्राम को भी फिल कर सकता हूँ। हाँ, तुम लोग यहाँ पे प्रेफरेंस शीट एडिट के अंदर यहाँ पे दूसरे कोर्सेज को भी फिल कर सकते हो। तो ये प्रेफरेंस शीट एडिट का जो ऑप्शन है ये मेरे को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है, क्योंकि तुम लोगों को पहले ही पता चल गया कि यार कौन कौन से जो कोर्सेज है उनके अंदर ज़्यादा कॉम्पिटिशन है, तो देन तुम लोग यहाँ पे अलग अलग जो यहाँ पे कोर्सेज है उनको देन ऐड कर सकते हो। नाउ इसके बाद क्या होगा, तो देखो इसके बाद तुम लोगों को यहाँ पे अलोकेशन वन देखने के लिए मिलेगा। अब अलोकेशन वन क्या है भाई, अलोकेशन वन के अंदर तुम लोगों को सबसे पहले तो एक कॉलेज अलोकेट होगा एंड तुम लोग देन उस कॉलेज को चूज कर सकते हो कि हाँ भाई ये कॉलेज अच्छा भी है या नहीं है। तो बेसिकली तुम लोगों ने जितने भी प्रेफरेंसेस में कॉलेज डाले होंगे उसी के बेस पे मिला होगा। अब ऐसा नहीं हो सकता कि तुम लोगों ने कोई कॉलेज प्रेफरेंसेस में डाला ही नहीं एंड वो तुम लोग का अलोकेट हो जाए। तुम लोगों को अपने नंबर के बेसिस पे वही कॉलेज अलोकेट होगा जो कि तुम लोगों ने प्रेफरेंसेस में डाला है। अगर तुम लोगों को यहाँ पे कोई सा भी कॉलेज अलोकेट नहीं हो रहा है, इसका ये मतलब है तुम लोगों के मार्क्स काफ़ी ज़्यादा कम है एंड उसकी कट ऑफ उतनी गई ही नहीं है। इसके बाद यहाँ पे एलोकेशन वन होने के बाद तुम लोगों को एक ऑप्शन मिलता है एक्सेप्ट और रिजेक्ट का। अब एक्सेप्ट और रिजेक्ट के अंदर तुम लोग ये देखते हो कि तुम लोगों को जो कॉलेज मिला है वो वो तुम लोगों को पसंद आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो तुम लोगों को अगर यहाँ पे वो जो कॉलेज है वो पसंद आ रहा है तो तुम लोग उसको एक्सेप्ट कर दोगे। अब देखो दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर तुम लोग को एक रिजेक्ट का ऑप्शन देखने के लिए नहीं मिलता, तुम लोग सिर्फ एक्सेप्ट ही कर सकते हो। अब अगर तुम लोगों को वो कॉलेज ज़्यादा पसंद नहीं आ रहा है तो तुम लोगों को यहाँ पे अपनी फीस पेमेंट कर देनी है। फीस पेमेंट के बाद तुम लोग एक अपग्रेड वाले ऑप्शन को क्लिक कर सकते हो, जिसके अंदर तुम लोग को यहाँ पे अपग्रेडेशन देखने के लिए मिलेगा। काफ़ी सारे सिनेरियो में अपग्रेड हो जाता है, बट जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर कोर्सेज होते हैं लाइक बी कॉम ऑनर्स या फिर बी कॉम प्रोग्राम हो गया, उनके अंदर यहाँ पे जो अपग्रेडेशन है वो होना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो तुम लोगों को यहाँ पे फीस पेमेंट करनी ही पड़ेगी। अब भाई मान लो मैंने यहाँ पे राउंड वन में फीस पेमेंट कर दिया एंड राउंड थ्री तक मेरे को कोई अच्छा कॉलेज नहीं मिला, तो भाई मेरी फीस का क्या होगा? तो देखो ये जो फीस है तुम लोगों को रिफंड देखने के लिए मिल जाती है। तो तुम लोग का ये डाउट तो क्लियर हो गया होगा कि फीस पेमेंट तुम लोग को पहले ही करनी होती है, पूरा का पूरा वन ईयर की फीस पेमेंट होती है, तो एक साल की फीस करनी होगी। अभी ज़्यादा नहीं होती, दिल्ली यूनिवर्सिटी है तो यार देखो गवर्नमेंट कॉलेज है एंड तुम लोग को यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कम फीस देखने के लिए मिल जाती है, लाइक टेन थाउजेंड से थर्टी थाउजेंड के बीच में देखने के लिए मिल जाएगी। हाँ कुछ कोर्सेज जो होते हैं जैसे कंप्यूटर साइंस हो गया, उनके अंदर थोड़ी सी ज़्यादा फीस है। इसके बाद यहाँ पे तुम लोग को अलोकेशन टू आता है। अब अलोकेशन टू के अंदर अगेन उन लोगों को कॉलेजेस अलोकेट होते हैं जिन लोगों को यहाँ पे पहले राउंड में नहीं मिले थे, या फिर उन लोगों को भी कॉलेज अलोकेट होते हैं जिन लोगों ने यहाँ पे अपग्रेड वाले ऑप्शन पे क्लिक किया था। तो यार देखो अगर तुम लोगों का यहाँ पे अपग्रेड हो रहा होगा कॉलेज तो तुम लोगों को दूसरा कॉलेज मिल जाएगा, वरना वही वाला कॉलेज रहता है तुम्हारा जो तुम लोगों को पहले मिला है। इसके बाद तुम लोगों का यहाँ पे कॉलेज स्टार्ट हो जाएगा, जो कि तुम लोगों की कॉलेज की नई जर्नी होगी। अब इसके बाद भी यहाँ पे और भी राउंड आते हैं, लेकिन वो यहाँ पे कॉलेज स्टार्ट होने के बाद आने शुरू होते हैं। तो तुम लोग यहाँ पे कॉलेज का सिलेबस थोड़ा सा छूट जाएगा अगर तुम लोग यहाँ पे बाद में ज्वाइन करते हो तो, बाकी उतना ज़्यादा कुछ नहीं छूटता। तुम लोग यहाँ पे कॉलेज स्टार्ट होने के बाद वाले एलोकेशन में भी पार्टिसिपेट कर सकते हो। ओके, तो इसके बाद यहाँ पे मैं तुम लोगों को 2023 की टाइमलाइन दिखाता हूँ। नाउ 2023 के अंदर क्या हुआ था, कब यहाँ पे डेट्स आई थी। तो देखो यहाँ पे 2023 की बात करूँगा तो फेज वन का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन तुम लोगों को 15 जून को देखने के लिए मिल गया। अब मैं ये तुम लोगों को 2024 के अंदर भी बताने वाला हूँ, तो यार वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। एंड इसके बाद तुम लोगों की प्रेफरेंस फिलिंग जो थी वो यहाँ पे चालू हो गई थी सेवनटीन जुलाई से, ये थोड़ा सा लेट शुरू हुआ था। एंड इसके बाद यहाँ पे तुम लोगों को फेज टू क्लोज देखने के लिए मिल गया था ट्वेंटी जुलाई के अंदर, जहाँ पे तुम लोग अपनी प्रेफरेंस शीट फिल कर चुके थे। इसके बाद यहाँ पे प्रेफरेंस शीट लॉक हो चुकी थी ट्वेंटी जुलाई को। एंड then उसी के बाद जैसी तुम्हारी यहाँ पे प्रेफरेंस शीट लॉक हुई उसके अगले दिन ही तुम लोगों को यहाँ पे रैंक लिस्ट आउट देखने के लिए मिल गई, लाइक रैंक आ चुकी थी। एंड then उसके अगले दिन ही तुम लोगों को यहाँ पे प्रेफरेंस शीट एडिट करने का ऑप्शन देखने के लिए मिल गया। सो ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया था, लाइक तुम लोगों को पहले ही पता चल चुका है कि यार कौन से कोर्स के अंदर कॉम्पिटिशन ज़्यादा बैठ रहा है, तो तुम लोग यहाँ पे कोर्सेज को भी चेंज कर सकते हो। इसके बाद जो यहाँ पे एलोकेशन वन होता है वो आउट होता है यहाँ पे एक अगस्त को। तुम लोग को यहाँ पे एक अगस्त को पता चलता है कि तुम लोग कौन से कॉलेज के अंदर जा रहे हो। इसके बाद तुम लोग यहाँ पे एक्सेप्ट या फिर रिजेक्ट कर सकते हो। एक से चार तारीख के बीच तक ये चलता है, लाइक चार दिन का तुम लोग को समय मिलता है एक्सेप्ट या फिर रिजेक्ट करने का। इसके बाद एक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का सिनेरियो होता है, वो यहाँ पे कॉलेज करता है, तो काफ़ी सारे लोगों के डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाते हैं, कुछ लोगों के नहीं हो पाते, कुछ लोग रिजेक्ट हो जाते हैं। इसलिए मैं तुम लोगों को कहूँगा अपने डॉक्यूमेंट्स पहले वेरीफाई कर लो। इसके बाद तुम लोगों को यहाँ पे फीस पेमेंट करनी होती है। अगेन फीस पेमेंट में भी तुम लोगों को पाँच दिन का समय मिलता है, तो तुम लोग वो कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे जो अलोकेशन टू था वो यहाँ पे टेंथ ऑफ अगस्त को आया था। इसका ये मतलब बनता है कि भाई दस दिन बाद तुम लोगों को यहाँ पे दूसरा लोकेशन देखने के लिए मिल गया। एंड इसके बाद तुम लोगों को यहाँ पे जो कॉलेज था वो स्टार्ट हो गया था सिक्सटीन ऑफ अगस्त से, मतलब कि सोलह अगस्त से तुम लोगों को यहाँ पे कॉलेज स्टार्ट देखने के लिए मिल गया था।
इसके बाद जो यहाँ पे अगले एलोकेशन थे वो आए थे लाइक मेरे को अभी भी याद है ट्वेंटी थ्री को यहाँ पे थर्ड राउंड आया था। इसके बाद यहाँ पे स्पॉट राउंड आने में सेप्टेम्बर तक का भी टाइम लग चुका था। तो तुम लोग यहाँ पे थोड़ा सा जो सिलेबस है वो पीछे हो जाएगा अगर तुम लोग यहाँ पे लेट ज्वाइन करते हो तो। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी फोर की टाइम की। भाई ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के अंदर क्या होने वाला है ये बताते हैं। तो देखो तुम लोग का यहाँ पे जो फेस वन का रजिस्ट्रेशन था वो यहाँ पे स्टार्ट हो चुका था ट्वेंटी सेवन्थ में से। अब यहाँ पे ये उम्मीद लगाई जा रही है कि तुम लोग का जो फेज टू के प्रेफरेंस मिलेंगे वो ट्वेंटी एट जून से स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि देखो थर्टी से पहले यहाँ पे एनटीए ने कहा कि रिजल्ट आ जाएगा, तो तुम लोग उम्मीद लगा सकते हो कि पच्चीस से तीस के बीच में आ जाएगा। तो यहाँ पे जो प्रेफरेंस फिलिंग है वो तुम्हारी यहाँ पे ट्वेंटी एट जून से स्टार्ट हो जाएगी। इसके बाद जो तुम लोग यहाँ पे फेज टू क्लोज हो जाएगा वो तुम लोगों को यहाँ पे पाँच जुलाई तक देखने के लिए मिलता है। अब ये भाई मैं तुम लोगों को डेट्स इस बेसिस पे बता रहा हूँ कि पिछले साल कैसे रहा था, तो उसी हिसाब से मैं तुम लोगों को बता रहा हूँ। फिफ्थ जुलाई तक यहाँ पे तुम लोगों को फेज टू क्लोज देखने के लिए मिल जाएगा। देन तुम लोगों की प्रेफरेंस लिस्ट जो है यहाँ पे लॉक देखने के लिए मिलेगी ट्वेल्थ जुलाई तक। अब इसके लिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा टाइम रखा है क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि प्रेफरेंस फिलिंग का थोड़ा सा ज़्यादा टाइम देंगे। इसके बाद तुम लोग यहाँ पे रैंक लिस्ट अगेन अगले दिन ही आउट हो जाएगी। सो इसका ये मतलब बनता है कि तेरह तक यहाँ पे तुम लोगों को रैंक लिस्ट देखने के लिए मिल सकती है। ये बिल्कुल ही एक्सपेक्टेड टाइम लाइन है, तो भाई ऐसा बिल्कुल भी मत सोचना कि हाँ भाई ऐसा ही होने वाला है। ये मैं तुम लोगों को एक्सपेक्ट करके बता रहा हूँ कि हाँ इस टाइम पीरियड के बीच में ये हो सकता है। इसके बाद तुम लोगों को प्रेफरेंशियल राइट का टाइम देखने के लिए मिलेगा फोर्टीन जुलाई को। देन तुम लोग का जो अलोकेशन आउट है वो यहाँ पे ट्वेंटी जुलाई को देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि देखो इस बार सीयूईटी काफ़ी ज़्यादा जल्दी हो चुका है। लास्ट टाइम तो भाई पूरे एक महीने तक तुम लोग का सीयूईटी हुआ था, तो इस बार ये थोड़ा जल्दी हो चुका है, इसलिए तुम लोगों को अलोकेशन वन भी जल्दी मिल जाएगा, जो कि तुम लोग उम्मीद लगा सकते हो बीस जुलाई दो हज़ार चौबीस है। अभी ये तुम लोगों का बिल्कुल ही दस दिन पहले है लास्ट टाइम के उससे, लास्ट टाइम काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया था रिजल्ट एंड फेज टू को ओपन होने में, तो इस बार यहाँ पर लोकेशन थोड़ा सा जल्दी आ सकता है। बीस जुलाई तक तुम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो। बाकी इसके बाद यहाँ पे तुम लोग का एक्सेप्ट या रिजेक्शन का दोबारा से खेल होगा वही, एंड वो तुम लोग को यहाँ पे दोबारा चार दिन का देखने के लिए मिलेगा। इसके बाद फीस पेमेंट तुम लोग को पाँच दिन देखने के लिए मिलेंगे, तो यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव जुलाई तक होगा। एंड अलोकेशन टू जो है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि वो तुम लोग को यहाँ पे सिक्स ऑफ अगस्त तक देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि थोड़ा सा टाइम रहता है, लाइक दस से पंद्रह दिन का टाइम रहता है यहाँ पे अलोकेशन वन और टू के बीच में, तो इसलिए मैंने यहाँ पे सिक्स ऑफ अगस्त रखा है। एंड देन तुम लोग यहाँ पे जो कॉलेज है वो यहाँ पे इलेवंथ अगस्त से स्टार्ट हो सकता है। लास्ट ईयर ये यहाँ पे सिक्सटीन अगस्त से हुआ था, इस बार यहाँ पे दस से ग्यारह के बीच में तुम लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा। तो यही था पूरा का पूरा सिनेरियो एंड ये वाली वीडियो रहेगी यहीं तक। अगर तुम लोग यार अभी तक देख रहे हो ये वीडियो तो यार लाइक जरूर से कर देना। एंड बाकी ये वाली जो पीडीएफ है तुम लोगों को Telegram चैनल पे देखने के लिए मिल जाएगी, तो लिंक उसकी भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।